अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शाय और आप देख रहे हैं Shai's Cooking Corner। आज मैं आपको k&n's style में chicken burger patty बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक चॉपर ले लिया, उसमें मैंने आधा किलो जितना बोनलेस chicken डाल दिया है। chicken को मैंने धो के अच्छी तरह से ड्राई कर लिया था। chicken में पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। उसके साथ ही मैं इसमें वन टेबलस्पून जितना ब्लैक पेपर पाउडर डाल दूंगी, one tablespoon garlic powder, one tablespoon paprika powder, one tablespoon dried वाली मैंने थाइम ले ली थी वो डाल दूंगी, वन टीस्पून नमक, नमक आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी डाल सकते हैं। वन टेबलस्पून जहाँ पे मैंने जिंजर पेस्ट ले लिया वो डाल दूंगी, one tablespoon soya sauce, half cup जितना मैं यहाँ पे दूध ले लूँगी वो डाल दूँगी। इसके साथ ही एक अंडा ले लेंगे वो डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने दो ब्रेड स्लाइस लिए थे, फ्रेश ब्रेड होनी चाहिए, उसको इस तरह मैंने चॉपर में डाल के तो उनके क्रम्स रेडी कर लिए हैं वो डाल दूंगी। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से हम पीस लेंगे और बारीक साइज़ का कीमा बना लेंगे और फ्रिज में ठंडा करने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक रैप ले लिया, उसको मैं वर्किंग सरफेस पे अच्छी तरह रख के सेट कर लूँगी। और जो कीमा मैंने बना के रखा था ठंडा करने के लिए, थोड़ा सा हाथों पे ऑयल लगा के उसको अच्छी तरह से मैं एक पेड़ा बना लूँगी और प्लास्टिक रैप पे रख के फैला लूँगी। हाथों की मदद से मैं प्रेस करती जाऊँगी और रोटी की तरह जैसे फैला लेते हैं उस तरह मैं इसको फैला लूँगी। बहुत ज़्यादा पतला नहीं हमने इसको रखना, इसकी मोटाई थोड़ी होनी चाहिए आपकी एक इंच जितनी। हल्का हल्का हाथों पे मैं ऑयल लगाती जाऊँगी और इस, इस तरह इसको प्रेस करती जाऊँगी तो ये इस तरह बन जाएगा। तो मैं इस तरह राउंड शेप में इसको कट कर लूँगी। आपके पास कोई भी घर में ग्लास है या कोई कप है, उसकी मदद से आप जितने साइज़ में बनाना चाहते हैं पैटी उतने बना लें आप। तो मैं इस साइज़ में बना रही हूँ, इसी तरह मैं सारे बनाती जाऊँगी। तो इस तरह ये मैंने बना ली हैं। ये इस तरह इनकी मोटाई होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतले नहीं होने चाहिए। इस तरह मैं सारे बना के रखती जाऊंगी। पैटी बनाने के बाद इनको मैं फ्रीज़र में रख दूंगी ठंडा करने के लिए। इनको अच्छी तरह से हमने ठंडा करना है। अब यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें हाफ कप जितना मैं मैदा डाल दूंगी, four tablespoon cornflour, four tablespoon ही मैं यहाँ पे राइस फ्लावर ले लूँगी यानी चावल का आटा, हाफ़ टी स्पून नमक, half teaspoon black pepper powder, एक अंडा और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैं एक मिक्सचर सा इसका बना लूँगी। पानी एकदम हमने सारा नहीं डालना थोड़ा थोड़ा करके बनाएंगे। मिक्सचर बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गहरा होना चाहिए। इसको बना के हम जो chicken के पैटीज़ बना के रखे हैं उसमें इसको कोटिंग करेंगे। chicken पैटीज़ मैंने छः अदद ब्रेड स्लाइसेस ले लिए हैं और उनकी इस तरह मैंने क्रम्स रेडी कर लिए हैं।
यहाँ पे मैं
पैटीज़ पे इसकी भी कोटिंग करेंगे हम।
chicken
पैटीज़ यहाँ पे अच्छी तरह ठंडे हो गए हैं। अब जो मैंने मिक्सचर बना के रखा था उसमें इनको मैं डिप कर दूँगी अच्छी तरह से। अच्छी तरह से हमने डिप करना है और जो क्रम्स बनाए थे उसमें भी हम इसकी कोटिंग कर लेंगे। अच्छी तरह कोटिंग करनी है हमने। अब chicken patty को हम क्रम्स लगा के अच्छी तरह चारों तरफ से कोट कर लेंगे। अच्छी तरह से हमने इनको क्रम्स लगाने हैं। क्रम्स लगा लेने के बाद इनको हम फ्रीज़र में अच्छी तरह ठंडा करने के लिए रख देंगे। इस तरह ये रेडी हो जाएंगे। सारे इसी तरह मैं रेडी कर लूँगी। chicken पैटीज़ को इस तरह मैंने बना के फ्रीज़ कर लिया था, तो ये बिल्कुल k&N's style में बन गए हैं। आप चाहें तो ज़िप लॉक बैग में डाल के आप इसको काफ़ी टाइम के लिए सेव भी कर सकते हैं। जब दिल करे आप निकाल के इसको फ्राई करें और इंजॉय करें। अब मैं chicken पैटीज़ को बारी बारी डाल दूँगी ऑयल में और इनको अच्छी तरह मैं फ्राई कर लूँगी। दो से तीन मिनट के लिए हम एक साइड से इसको लाइट सा गोल्डन कर लेंगे और साथ साथ टर्न करते जाएंगे। साथ साथ आपने ज़रूर इनको टर्न करना है और जैसे जैसे होते जाएंगे मैं इनको निकालती जाऊंगी साथ साथ। तो यहाँ पे हमारे जो हैं chicken patty रेडी हो गए हैं। यहाँ पे chicken पैटीज़ जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। ये बिल्कुल k&N's style में बने हैं। आप इनको घर पे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।